कॉर्पोरेट राडार में अब हम बात करेंगे 1991 में शुरू हुई HCL Tech की। सवा लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा का मार्केट कैप है इस कंपनी का। Software led IT solutions, engineering और R and D services and BPO से जुड़ी बड़ी सर्विसेज देती है। नतीजों की बात कर लेते हैं तो दिसंबर तिमाही के नतीजे अनुमान से एक्चुअली अच्छे रहे। आय सात परसेंट बढ़ी है, twenty eight thousand four fifty crore rupees पर आई। वहीं डॉलर आय छः परसेंट बढ़कर three forty two crore dollar आई है। मुनाफा भी चौदह परसेंट बढ़कर forty three four thousand three fifty crore पर आया है और मार्जिन में भी ग्रोथ देखने को मिली। तो हर पैमाने पे आप कह सकते हैं कि नंबर्स बढ़िया रहे। वेल, क्या थे अहम ट्रिगर्स, आय, मुनाफे और मार्जिन को कहां से मिला सपोर्ट, मोर इंपॉर्टेंटली आगे किस तरीके का आउटलुक है, ये जानने के लिए चलते हैं। इस वक्त हमारे साथ कंपनी के CFO प्रतीक अग्रवाल और chief people officer Ramachandran Sundararajan जुड़ रहे हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आप दोनों का, thank you. पहले तो मिस्टर अग्रवाल, मैं आपसे जानना चाहूँगी, overall constant currency revenue growth छः परसेंट पर आई है एंड uh, अगर हम देखें ये स्ट्रीट एस्टिमेट से बहुत बेहतर है, साढ़े चार परसेंट का अनुमान लग रहा था। तो क्या खास वजह रही सर अच्छे परफॉर्मेंस की और आउटलुक आगे क्या लग रहा है?
सबसे बड़ा फैक्टर था हमारा सॉफ्टवेयर बिजनेस का जो सीजनल हाई होता है, उससे भी ज्यादा उनका five percent year on year growth आया, तो उससे सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन आया हमारे लिए। दूसरा जो हमारी मेगा डील हमने अनाउंस की थी अगस्त टेंथ को, उसने नवंबर फर्स्ट से कंट्रीब्यूशन शुरू किया, जैसा कि हमने प्लान किया था, अनाउंस भी किया था, तो वो बिल्कुल टाइम पे शुरू हो गया और उसका कंट्रीब्यूशन बहुत बढ़िया रहा दो महीने का। और तीसरा हमारा जो E R and D business है, उसने भी 8.7% सीक्वेंशियल ग्रोथ दिखाया, जिसमें एसैप का दो महीने का एक्स्ट्रा कंट्रीब्यूशन था। हमने एंड अगस्त में ये कंपनी एक्वायर की थी और पिछले क्वार्टर में एक महीने का कंट्रीब्यूशन था, तो और इस, इस क्वार्टर में पूरे तीन महीने का कंट्रीब्यूशन था। तो और ऑर्गेनिकली भी ई आर एंड डी में हमने टू एंड हाफ परसेंट का ग्रोथ देखा सीक्वेंशियली। तो ये सब चारों फैक्टर्स ने मिला के वो छक्का कंट्रीब्यूट किया।
तो ये चार फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से अच्छी परफॉर्मेंस रही। मिस्टर सुंदरराजन, मैं आपके पास अब आना चाहूँगी in terms of hiring sir, जिस तरह से हम देख रहे हैं नेट हेड काउंट एडिशन आपने देखा है, विच इज़ एक्चुअली सरप्राइजिंग, क्योंकि कई आईटी कंपनीज यहाँ पर कम कर रही हैं हेड काउंट। यहाँ पर आपने 3617 एम्प्लॉयज़ ऐड किए हैं, क्या रैशनल है और ओवरऑल हायरिंग टारगेट पूरे साल का फॉर एफ वाई ट्वेंटी फाइव क्या है सर?
बिजनेस परफॉर्मेंस के हिसाब से हायरिंग प्लान करना पड़ता है। अभी इस क्वार्टर का 6% ग्रोथ है, सर्विसेज बिजनेस में भी शायद 3% के ऊपर का ग्रोथ है, तो सर्विसेज बिजनेस ग्रोथ सपोर्ट करने के लिए यह हायरिंग जरूरी होता है। और दूसरा, हम जो फ्रेशर्स का जो हायरिंग प्लान है हमारा साल भर का जो होता है, वो हर क्वार्टर उसका ऑनबोर्डिंग होता है फ्रेशर्स का, सो वो हम कमिटमेंट कंटिन्यू कर रहे हैं। तो इस क्वार्टर में भी हमने 3,800 के ऊपर फ्रेशर्स ऑनबोर्ड किया और उसके ऊपर ये वेराइज़न का जो बड़ा डील है, वो, वो डील सपोर्ट करने के लिए भी हायरिंग कंटिन्यू किया, लैटरल हायरिंग भी हुआ था। ये दो कारण था इस क्वार्टर में नेट हेडकाउंट इंक्रीज का। वो पिछले दो क्वार्टर के कंपैरिजन में जो नेगेटिव था, अभी इस क्वार्टर में वो पॉजिटिव हेडकाउंट इंक्रीज है। ये ट्रेंड अगले क्वार्टर में भी होगा। जब सर्विसेज बिजनेस का ग्रोथ प्रोजेक्ट करते हैं, उस ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए या लैटरल हायरिंग भी होता है, फ्रेशर हायरिंग भी कंटिन्यू करते हैं, तो हेडकाउंट, नेट हेडकाउंट तो इंक्रीज होता है। ऊपर से जब अट्रिशन कम होता है तो वो भी एक फैक्टर है। जब फ्रेशर्स आते हैं और अट्रिशन कम है तो वो भी कंट्रीब्यूट करता है नेट हेडकाउंट इंक्रीज के लिए।
फेयर इनफ। सो ये तो वजह रही आपके नेट हेड काउंट इंक्रीज की। मिस्टर अग्रवाल, मैं आपसे जानना चाहूँगी मार्जिन्स पर, ऑपरेटिंग मार्जिन्स पर भी हमने देखा बढ़िया प्रदर्शन रहा, अगेन अबव स्ट्रीट एस्टिमेट्स आए एट 19.8%, सिग्निफिकेंटली हायर है सर। तो मार्जिन्स पर भी हम, मैं आपसे आपका आउटलुक जानना चाहूँगी। पहले तो कहाँ से अच्छे मार्जिन्स रहे और ये क्या कंटिन्यू होगा आगे भी?
मार्जिन्स है उसमें सबसे बड़ा हाथ तो इस बार फिर वही सॉफ्टवेयर का है, क्योंकि वो सीजनैलिटी है तो उनका मार्जिन इस क्वार्टर के लिए 33% है, 32.9%। पिछले साल भी अगर आप दिसंबर क्वार्टर में देखें तो 32.6% था। तो वो तो सीजनैलिटी है, क्योंकि जो रेवेन्यू एक्स्ट्रा आती है उसके मुकाबले खर्चे तो उतने नहीं बढ़ते हैं, तो मार्जिन जो एक्स्ट्रा रेवेन्यू है more or less most of that 80% of that goes down to the margin level also. So इस वजह से सीक्वेंशियली देखेंगे तो बहुत ज्यादा बढ़ोतरी दिखती है, लेकिन अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे दिसंबर टू दिसंबर तो पिछले साल 19.6 था और इस बार 19.2 है। तो even in the services business पिछले साल के मुकाबले मार्जिन्स बेटर हैं और सॉफ्टवेयर में भी हैं, तो दोनों मिला के जो है टोटल मार्जिन्स इतने बढ़िया नजर आ रहे हैं। और हमारा जो पूरे साल का है कंट्रीब्यूशन, जो गाइडेंस है वो 18 टू 19% है और हम प्रीटी कॉन्फिडेंट हैं उसके बीच में रहेंगे कहीं पे।
ओके, सो मार्जिन्स कंटिन्यू करेंगे बेहतर परफॉर्मेंस जैसे आप कह रहे हैं, और उस पर आप कॉन्फिडेंट भी हैं और आपने वजह बताई मार्जिन्स क्यों अच्छे रहे। मिस्टर सुंदरराजन, मैं आपके पास वापस आती हूँ और एट्रिशन रेट पे आप जो बात कह रहे थे वहीं uh, वहीं से मेरा आपका आपसे आपके लिए सवाल है। ऑल टाइम लो देखा है 12.8 परसेंट, इनफैक्ट ये लोएस्ट है सिंस कोविड हैज़ हिट। तो अब आगे क्या लग रहा है outlook on attrition rate sir, यहाँ से फर्दर रिडक्शन पॉसिबल है?
12.8% जो एट्रिशन इस क्वार्टर में था, वो सबसे लो एट्रिशन था। अब पिछले क्वार्टर के हिसाब से देखें, 1.4% कम है। पिछले ईयर के हिसाब से कंपैरिजन में देखिए, नियरली 9%, 9% कम है। तो ये जो है, ये बढ़िया क्वार्टर रहा। एट्रिशन के फैक्टर से देखा जाए तो ये बढ़िया क्वार्टर रहा। इसका काफी कारण है। एक तो है, डिमांड सप्लाई सिचुएशन जो मार्केट में है, वो इतना तेज नहीं है जितना था FY 2022 में या first half of FY 2023 में, वो उतना नहीं है। वो एक फैक्टर तो है ही। दूसरा, जो अपॉर्चुनिटीज इंटरनली लोगों को मिलता है, वो भी उसमें काफी सारा इन्वेस्टमेंट जा रहा है। हमारा अपस्किलिंग के लिए इन्वेस्टमेंट्स है, वो काफी चल रहा है अभी। इंटरनल अपॉर्चुनिटीज जो दे रहे हैं लोगों को, वो भी काफी है। तो उसके वजह से अट्रिशन अभी कम हुआ है। आगे जाके या मेरे हिसाब से ये 12.8% जो अभी है, मोटा-मोटा 13% के आसपास, ये 12-14% के रेंज में या हो सकता है, उसी रेंज पे स्टेबलाइज होगा। इससे कम होने का चांसेस ज्यादा नहीं है, क्योंकि आप अभी देखिए, आगे जाके ग्रोथ आएगा, तो डिमांड भी आएगा मार्केट में टैलेंट के लिए। अब सब कंपनीज रिक्रूट करना शुरू करेंगे, तो डिमांड सप्लाई सिचुएशन थोड़ा चेंज होगा आगे जाके। तो उसके वजह से इससे कम होने का चांसेस ज्यादा नहीं है, लेकिन इस रेंज पे स्टेबलाइज हो सकता है, 12 से 14 के बीच में यह स्टेबलाइज हो सकता है आगे जाके।
ओके ओके, सो 12 से 14 परसेंट पर स्टेबलाइज हो सकता है, ये ट्रेंड्स दिख रहे हैं। सर, HCL Tech में यहाँ पर जो गाइडेंस, रेवेन्यू गाइडेंस कट की है, मिस्टर अग्रवाल मैं आपसे सवाल ये पूछ रही हूँ, to five to five and half percent as compare to five to six percent given earlier, क्यों ये आपने कम की है? एंड आप एनवायरनमेंट यहाँ से इंप्रूव होते हुए कब तक देख रहे हैं?
देखिए, साढ़े पाँच परसेंट, पाँच से साढ़े पाँच percent is the highest amongst large IT companies, right? तो ये जैसे जैसे क्वार्टर निकलते जाते हैं और बैलेंस क्वार्टर एक ही रह गया है अब तो, और अगर आप जैसे आस्क रेट देखें, जो पाँच से साढ़े पाँच परसेंट डिलीवर करने के लिए 1.6 से लेके 3.5% की रेंज है। तो 3.5 से ज्यादा तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो हमने ट्रांसपेरेंटली बताना उचित समझा।
मतलब फाइव टू सिक्स बोलने का मतलब नहीं रह जाता, गिवन कि तीन क्वार्टर ऑलरेडी जा चुके हैं, एक ही क्वार्टर रह गया है। So it is just that I think one point six to three point five भी अगर आप देखें तो बहुत अच्छी ग्रोथ है इस uh, माहौल में जो हम इस एनवायरनमेंट में जिसमें uh, अभी इंडस्ट्री जा रही है, डिस्क्रिशनरी अभी आने में थोड़ा टाइम शायद और लगेगा, तो मौसम के हिसाब से बहुत अच्छी ग्रोथ है मेरे हिसाब से।
ओके मिस्टर सुंदरराजन, मैं आपसे जानना चाहूँगी gen artificial intelligence ready workforce जो जिसकी बात चर्चा हर जगह हो रही है सर, बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है right now all over the world. आपके तरफ से कितने एम्प्लॉयज़ ट्रेन हो चुके हैं विद बेसिक एआई ट्रेनिंग और uh, सबको आप कब तक क्या टारगेट्स रखे हैं to you know train them as per gen AI standards?
Everybody focus कर रहे हैं जेन एआई पे या तो अभी इस पे टाइम है जेन एआई बड़े स्केल में आने के लिए प्रेपरेटरी वर्क ही अभी चल रहा है। फिलहाल फोकस है कि लोगों को ट्रेन करने में। अभी HCL Tech के अंदर 40 से पचास हजार एम्प्लॉइज को हमने ट्रेन और सर्टिफाई कर रखे हैं। सो वो एक इन्वेस्टमेंट चल रहा है, वो इन्वेस्टमेंट जारी रहेगा। उसके ऊपर हम रिक्रूट भी करेंगे। हमारा जेन एआई और डेटा प्रैक्टिस में हम स्पेशलिस्ट स्किल्स को लोगों को रिक्रूट करेंगे। सो दोनों कंटिन्यू रहेगा। अभी आगे जाके तीन चार क्वार्टर में इसका बड़ा प्रोजेक्ट्स आने का मौका आएगा, उस समय या इसको रिविजिट करेंगे कि भाई और क्या करना चाहिए। फिलहाल के लिए फोकस है कि ट्रेनिंग करना चाहिए और जो टारगेटेड स्किल्स में जो रिक्रूटमेंट करना चाहिए वो भी जारी रहेगा। वो दोनों अभी चल रहा है। ये ट्रेनिंग का टाइम है, अपस्किलिंग का टाइम है, एम्प्लॉयज को अपस्किल करना है। फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड जैसे हमने मैंने बताया था वो अभी किया है, अभी ये कंटिन्यू करेंगे हम। फिर उसके बाद रिफाइन करना पड़ेगा इसको, कितना और इन्वेस्ट करना है इस एरिया में। बट प्रोजेक्ट्स अभी पीओसी के स्टेज में है, या तो पायलट प्रोजेक्ट्स है या पीओसी स्टेज के प्रोजेक्ट। बड़े प्रोजेक्ट जब आना शुरू करेंगे उस समय या इसको रिविजिट करना पड़ेगा कि और क्या प्लान्स करना चाहिए हमको।
ओके, तो यहाँ पर काम काफ़ी ज़ोर शोर से चल रहा है, रिकग्निशन है कि यहाँ पर ट्रेनिंग ज़रूरी है और आप कर भी रहे हैं उसी डायरेक्शन में आगे काम। थैंक यू सर हमें अपडेट करने के लिए। तो ये थे दोनों ही टॉप मैनेजमेंट हमारे साथ बातचीत करते हुए। HCL Tech के जो नंबर्स है बहुत बढ़िया रहे और आगे भी प्रदर्शन जिस तरह से बताया जा रहा है, optimism is out there. All right, तो ये थे HCL Tech। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं इस नोट पर, पर आप कहीं मत जाइएगा, खबरों का सिलसिला रहेगा जारी, बने रहिए हमारे साथ।